दोस्तों नमस्कार आप देख रहे हैं दव बी एन वाई न्यूज मैं विवेकर नंजद अब आज जनता कर्फ्यू का ब्यापक असर सरकों पर दिखने लगा है लोग घड़ों से बाहर नहीं निकल रहे हैं सरके सुनी है आवा गवनपुर्ण रूपेन वादित है आज जनता कर्फ्यू करोना वाईरस को भागाने के लिए एक नया पर योग है जिस पर योग को बैज्यानिक पध्धती ने भी मान्यता दिया है कहा जाता है कि आडवेद में और अनपध्धती में इस बात की चर्चा है कि घंटी, संख, ताली और थाली बजाने से ध्वनी उत्पन होता है जो ध्वनी के कारण लोगों के अंदर में तरंग पैदा होती है और उस तरंग से लड़ने की छहमता बढ़ती है और साइन्टी, फिक रीजन कई बताये जाते हैं आज जनता करफ्यू है लोग पीम मोदी के इस जनता करफ्यू और ताली या थाली बजाने की बातों को तरह तरह से बढ़नित करते हैं लोगों का मानना है कि यह बदहाली यह कंगाली की इस्तिती है कि कंगाली में हम थाली बजाते हैं, भुखमडी में थाली बजाते हैं, आर्थिक मंदी है, बिरुजगारी है, देश की हालत चर्मरा चुकी है लेकिन साइंस की बात अगर माने तो धुमानी जो पैदा की जाती है, संख जो बजाई जाती है तो यह मानने अता है कि संख बजाने से आजपास के छित्र में जो दुसित बातावरन होता है या जो दुसित तत्त होता है वो समाप्त होता है ताली बजाने से सरीर के अंदर खून का पड़वाह तेजी से होने लगता है और हमारे सरीर के अंदर में जो छमता है जो blood circulation है वो तेज होता है और बीमारी से लड़ने की जो सक्ती है वो पैदा होती है ताली थाली संख और घंती आज पांच वजे अपने घड़ों के बाहर निकल कर बालकोनी हो छत हो यह दरबाजे पर खड़ा होकर बजाना है ताकि करोना वाइरस जो बिश्व में यह बिमारी फैली है और चाइना से यह बिमारी सुरू हुई और पुरे बिश्व की हालत आज बद से बत्तर है कोहडाम मचा हुआ है लोग डरे सहमे हुए है लोगों के अंदर में डर समा चुका है इस डर को निकालने के लिए और स्वेंग को स्वेंग से बचाने के लिए यह प्रयोग पीम मोदी के द्वारा करने के लिए एलान की गई है लेकिन मैं आज फिर एक बा वाकई में कर्फ्यू है जो स्वेंग जनता ने चुना है और जनता ने माना है कि कहीं ने कहीं इस करोना वाइरस से लड़ने के लिए हमें ही आगे आना होगा और हम ही आगे आकर अपने आपको बचा सकते हैं भीड से दूर रह सकते हैं जो सिकार हैं उन लोगों से दूर रह सकते हैं मास्क पहन सकते हैं हाथ धो सकते हैं तरह तरह की बाते कहीं जाती है कई दवाईयों की विचर्शा होती है लेकिन पियम मोदी ने असपश्ट कर दिया कि ताली धाली संख और घंटी बजाना है और आज दिन भर घर में रहना है सुबह साथ बजे से नव बजे रात तक साथी साथ ट्रेने बंद है बसें का पड़िचालन बंद है लोग आज सरकों पर निकलना बंद कर चुके हैं सुनसान सरक पड़ी हुई है लोगों के अंदर में आज एक धार्मिक मान्यता के अनुसार अपने आपको बचाने के लिए प्रियास करना होगा जब दवा फेल कर जाती है तो कहा जाता है कि दुआ काम कर जाता है तो यह दुआ और एक मनुस के अंदर की जो घाबराहट है उसे दूर करने का भी प्रियोग कहा जा सकता है तो दोस्तो यह दब BNY News का रिपोर्ट था जो हमने आपको पहुंचाया मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें सेर करें कॉमेंट करें साथ ही साथ मेरे चैनल को अबस्ट सब्सक्राइब करें धन्यवाद